आजकल मुझे बहुत किसान भाई अपना बाग देखने के लिए आमंत्रित कर रहे हैं। इसके लिए वो मुझे फीस भी देते हैं और थोड़ा खर्च भी करते हैं। अधिकतर बागों में मैंने यह पाया था कि उनमें जो बाग लगाने से पहले है वो उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया गया। उन्होंने एक निश्चय किया कि मैं बाग लगाऊंगा और वो पहुंचे नर्सरी वालों के पास में, और नर्सरी वाले ने उन्हें कहा कि भाई आप जो है ना थोड़ा बड़ा पौधा लगाइए और आपको दो साल में ही फल मिलना शुरू हो जाएगा। पौधा लगाया, पौधे अच्छे आए, लेकिन उसके बाद सब गुड़ गोबर हो गया। जैसे ही पौधे बढ़ना शुरू हुए तो उनमें समस्या आने लगी। समस्या ये आने लगी कि न तो उनको किसी ने ये बताया कि इसमें क्या न्यूट्रिएंट पड़ेंगे, किस चीज़ की कमी है, और पौधों में जो आठ माह पहले बीमारी शुरू हुई थी वो आते आते पौधे उनके 20 परसेंट पौधे मर भी गए और उनको वो दोबारा रिप्लेस करने की सोच रहे हैं। काफ़ी पौधे ऐसी अवस्था में हैं जिन्हें रिकवर होने में एक साल लगेगा और कुल 20 परसेंट पौधे ही सही हैं जो भी थोड़े दिन बाद हो जाएंगे। किसान साथियों, आप सबका स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में, और मैं बात कर रहा हूं बाग लगाने की तैयारी का भाग दो और अंतिम भाग। पहले भाग में मैंने बताया था कि आपको किस प्रकार अपनी ज़मीन की तैयारी करनी चाहिए। उसमें एक मैंने शब्द इस्तेमाल किया था, मिट्टी टेस्ट कराना। आप अपने खेत की मिट्टी टेस्ट कराएं, जब पलटी पुलाव कराते हैं उसके बाद में वहाँ से उसको जब लेवलिंग कराते हैं उसके बाद सैंपल लीजिए। सैंपल लेने का तरीका मैंने अपनी एक वीडियो में ऑलरेडी बताया हुआ है। सैंपल लेकर टेस्ट कराइए और उसमें कुछ चीज़ें हैं, अब इन चीज़ों को कंठस्थ कर लीजिए और ध्यान रख लीजिए। अगर आप वैज्ञानिक तरीके से खेती करना चाहते हैं तो अगर इस बात को ध्यान रखेंगे तो आपका बाग स्वस्थ होगा और सही होगा। अभी मेरी एक किसान भाई से बात हो रही थी, कहते जी मैं तो ये बाग उखाड़ रहा हूँ और अब दोबारा मेरी समझ में आ गया, मैं जैसे आप बताएंगे उसी तरह से लगाऊंगा। कारण ये हुआ, उस बाग में दो साल का भी पौधा है, एक साल का भी पौधा है, तीन साल के भी पौधे हैं, बीमार पौधे हैं, कितनी दवाई लगाओगे, बहुत कैलकुलेटिव आदमी है। हर दवाई का उसने एक प्राइस देखा, मेहनत देखी और सब चीज़ करके कहता है त्यागी जी मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ, अब ये आपके हवाले है और आप इसको ठीक कराइए। चलो देखते हैं किसान साथियों, जब मिट्टी की रिपोर्ट आएगी उनमें से जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ उनको ध्यान से देखिए। पहली चीज़ है pH.
कुछ लोग तो कहते हैं pH वी एच कुछ नहीं होता, लेकिन आप ऐसे बातों में मत आइए और pH पर ध्यान रखिए। अच्छे बाग के लिए pH जो है छः और साढ़े सात के बीच में होता है, या हम मान लेते हैं साढ़े पाँच और साढ़े सात के बीच में होता है। साढ़े सात तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, साढ़े पाँच छः तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर इससे ऊपर जाता है तो आपको क्या करना है, नीचे आता है तो आपको क्या करना है, ये भी मैंने एक वीडियो में बताया है। अगर ऊपर की तरफ जाता है तो मिट्टी क्षारीय हो जाती है और उस समय आपको जिप्सम का प्रयोग करना चाहिए। अगर नीचे जाता है तो मिट्टी अम्लीय हो जाती है, उस समय आपको चूने का प्रयोग करना चाहिए, अपनी ज़मीन में कैल्शियम का प्रयोग करना चाहिए। ये तो हुई एक बात। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अच्छी बागवानी के लिए प्रत्येक वर्ष अपनी मिट्टी अवश्य टेस्ट कराएं। दूसरी चीज़ इसमें होती है EC. EC क्या होती है, इसे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बोलते हैं, जिसका कि कई रिपोर्ट में मैंने देखा कि उसका जिक्र तक भी नहीं था। EC का साधारण शब्दों में अगर मैं बताऊं तो यह वह क्रिया है जो पौधों को जो आपने न्यूट्रिएंट दिए हैं मिट्टी में या वहाँ पर पड़े हुए हैं उनको उपलब्ध कराने में इसका बहुत बड़ा रोल होता है। और इसकी मात्रा अगर आपकी 1.0 से कम है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर 1.23 भी है तो भी ठीक ही बात है, कोई ज़्यादा समस्या की बात नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा है तो आपके सामने समस्या है। बस इतनी ही बात इसको समझ लीजिए। तीसरी चीज़ आती है इसमें आपकी के नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। आप ये देखिए, अगर इनमें से किसी की उपलब्धता अधिक है, एक किसान भाई की मैंने मिट्टी टेस्ट कराई, उसमें फास्फोरस बहुत अधिक है। इसका अर्थ है कि उन लोगों ने सिंगल सुपर फास्फेट का जो प्रयोग किया है अधिक, और वो पूरा आप जो भी जानते हैं कि केमिकल फर्टिलाइज़र पूरा नहीं लगता है, तो उसकी मात्रा ऑलरेडी है, तो उसको जब हम खाद लगाएंगे उसकी मात्रा न के बराबर देंगे या बहुत कम देंगे, और उसके साथ में हम जो पीएसबी है, फास्फोरस सोलेबलाइजिंग बैक्टीरिया, उसका प्रयोग करेंगे। उसका काम होता है कि जो अघुलनशील अवस्था में आपका जो फास्फोरस पड़ा हुआ है उसको घुलनशील बनाकर देगा। इससे आपके फर्टिलाइज़र की बचत होगी और वहाँ पर मिट्टी की गुणवत्ता भी सही होगी। इसी प्रकार आप पोटास और नाइट्रोजन की बात। मुख्य चीज़ है कि एक होता है उसमें कार्बन। कार्बन बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझे कई किसान भाइयों के फ़ोन आते हैं कि जी मेरे पौधों में ये समस्या है और मैं जैविक करता हूँ, बड़े जोश शोरों से बताते हैं मैं जैविक करता हूँ। आजकल तो प्राकृतिक खेती भी लोग करते हैं और प्राकृतिक खेती करते हुए ये भूल जाते हैं कि उसमें किसी भी बाहरी इनपुट का कोई प्रयोग नहीं होता, लेकिन फिर भी प्राकृतिक कह रहे हैं। तो मैं उनसे एक सवाल पूछता हूँ, आपकी मिट्टी का कार्बन कितना है? उन्हें पता ही नहीं है, या पॉइंट टू है या पॉइंट थ्री है, और अधिकतर को तो पता ही नहीं है कि कार्बन क्या होता है। किसान साथियों, मैंने एक वीडियो बनाई थी बहरूपिया गोबर, अगर उसे ध्यान से पढ़ेंगे, कार्बन की इतनी महत्ता है कि कार्बन ही जो हमारे जीवाणु होते हैं पौधों को न्यूट्रिएंट उपलब्ध कराते हैं, वे इसी वातावरण में अच्छे से पनपते हैं। और जब इनकी संख्या ज़्यादा होगी तो आपकी फंगस भी कम आएगी, आपकी बीमारियां भी कम होंगे और पौधे स्वस्थ होंगे, आपका बाहर का खर्चा कम हो जाएगा। तो किसान साथियों, सारांश में मैंने ये बताया है कि आप बाग लगाने से पहले अपने खेत में पलटी पुलाव कराएं, 10-15 दिन का सोलराइजेशन करें, फिर उसमें रोटावेटर लगाकर उसको एक सार करें, लेवलिंग कराएं और फिर अपनी मिट्टी टेस्ट कराएं। मिट्टी टेस्ट कराकर इन बातों का ध्यान रखें जो मैंने आज बताई हैं और उन बातों को करें जो मैंने इससे पहले भाग में बताई है। अगर ये कार्य करेंगे तो आपके पौधे निश्चित रूप से स्वस्थ होंगे। एक कार्य और करना, किसी भी अगर आपके एरिए में कहीं भी कोई नीमाटोड आता है या आप किसी भी नर्सरी से पौधे ला रहे हैं तो बहुत कम मात्रा में एक दवाई लगाएं जिसका खर्चा आपका लगभग दस रुपये से ज़्यादा नहीं आएगा, दस रुपये प्रति पौधा आएगा। आप उसमें तीन दवाइयाँ होती हैं, एक निमिटेसाइड होगा, एक फंगिसाइड होगा और एक इंसेक्टिसाइड होगा। उस पौधा लगाने के बाद एक बार दे दीजिए और आपका ये निश्चित हो जाएगा कि वहाँ पर नीमाटोड नहीं आएगा। मैंने पौधे इस बार बनाए हैं और इस बार निश्चय किया है, थोड़ा कॉस्ट भी बढ़ा दिया कि प्रत्येक पौधे को मैं स्टरलाइज कर कर बेचूंगा, चाहे मैं पौधे कम बेचूं, क्योंकि मुझे ऐसे बहुत किसान भाई मिल गए हैं जो गुणवत्ता चाहते हैं, वो इस बात को नहीं देते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप अवश्य बताएं। मेरे पास बहुत रिक्वेस्ट आ रही है कि मैं OWDC का भाग दो बनाऊं। जी हाँ, थोड़ा मैं उस पर चिंतन कर रहा हूँ, कुछ रिपोर्ट मुझे मिल भी गई हैं और कुछ लोगों ने बहुत अच्छे कमेंट लिखे हैं, कुछ ने बहुत मेरी मजाक भी उड़ाई है और मुझे पर बहुत कटाक्ष भी किए हैं, लेकिन कुछ लोगों ने तटस्थ होकर जो लिखे हैं, और ये मेरा मानना है कि जो मैं कहना चाह रहा था अधिकतर भाइयों ने वो नहीं समझा, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। एक वीडियो में शीघ्र ही मैं जल्दी से बताऊंगा। हाँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैंने अब वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग बिल्कुल बंद कर दिया है।
और जो भाई अधिकतर मेरे से पूछते हैं सीसी भेजिए या ना भेजिए, वो आप डॉक्टर कृष्ण चंद्र जी से बात करिए कि वो बताएंगे कि ये कहाँ से मिलता है और क्यों नहीं मिलता। उनका बनाया हुआ प्रोडक्ट वही ये नहीं बताते कि ये कहाँ से मिलेगा। बहुत से सवाल मेरे से सवाल करते हैं लोग, मैं उनमें नहीं पढ़ना चाहता। अगर किसी के दिल पर इस बारे में ठेस पहुंचती है तो मैं दिल से माफ़ी मांगता हूं, लेकिन मैंने इसका प्रयोग बंद कर दिया है। मुझे इसमें ऐसा कुछ नहीं मिला है। मैंने एक गौ माता ली है और मैं अब जीवामृत दूंगा, जीवामृत पर काम कर रहा हूं और अपना उसमें जो साधारण खेती है उस तरह से भी कर रहा हूं। मैं नहीं कहता यह क्या है, मैं अपना एक मॉडल बना रहा हूं, जब वो पूरा हो जाएगा आपको दिखाऊंगा। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।